कांग्रेस मुक्त भारत का सपना लेकर केंद्र की सत्ता में आई भारतीय जनता पार्टी बेशक भारत को कांग्रेस मुक्त नहीं बना पाई हो, लेकिन देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू की याद में बनाए गए Nehru Memorial को मोदी सरकार ने जरूर कांग्रेस मुक्त बना दिया है। केंद्र सरकार ने Nehru Memorial से तीन बड़े कांग्रेसी नेताओं को बाहर कर अन्य लोगों की एंट्री करवा दी है, जिस पर सियासत गरमाना तय है। बेरोजगारी मुक्त, आर्थिक मंदी से मुक्त और गरीबी मुक्त भारत की न सोचकर मोदी सरकार का जोर हमेशा कांग्रेस मुक्त भारत पर रहा है। पीएम मोदी हो या फिर बीजेपी के अन्य नेता, देश के मौजूदा हालात के लिए हमेशा पिछली सरकारों पर ठीकरा फोड़ते हुए कांग्रेस मुक्त भारत का नारा देते हैं। इसी कड़ी में अब मोदी सरकार ने देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू की याद में बनाए गए Nehru Memorial को ही कांग्रेस मुक्त कर दिया है। जी हाँ, सांस्कृतिक मंत्रालय ने Nehru Memorial Museum और Library सोसाइटी का पुनर्गठन किया है। नेहरू म्यूजियम सोसाइटी से कांग्रेस नेता मल्लिकार्जुन खड़गे, कर्ण सिंह और जयराम रमेश को बाहर का रास्ता दिखाया गया है। कांग्रेस नेताओं की जगह बीजेपी नेता Anirban Ganguly, गीतकार प्रसून जोशी और पत्रकार Rajat Sharma को जगह मिली है। Nehru Memorial Museum और Library को देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू की याद में बनाया गया था। पाँच नवंबर को संस्कृति मंत्रालय से जारी हुए नोटिफिकेशन के बाद इस मसले पर कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी के बीच जमकर सियासत हो सकती है। गौरतलब है कि प्रधानमंत्री Narendra Modi खुद Nehru Memorial Museum और Library सोसाइटी के अध्यक्ष हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह इस सोसाइटी के उपाध्यक्ष हैं, जबकि गृह मंत्री अमित शाह, केंद्रीय मंत्री Prakash Javadekar और Nirmala Sitharaman इसके सदस्य हैं। आपको बता दें कि कुछ सालों से बीजेपी लगातार अलग-अलग मसलों को लेकर नेहरू और उनकी विरासत पर न सिर्फ सवाल उठाती रही है, बल्कि कांग्रेस को आड़े हाथों भी लेती रही है। और अब Nehru Memorial से कांग्रेस के बड़े नेताओं को बाहर का रास्ता दिखाने पर घमासान हो सकता है। अब कांग्रेस मोदी सरकार के इस कदम का क्या जवाब देती है, ये देखना होगा। db live ki report.